जय माता दी फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और नवरात्रि की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। तो बहुत सारी हमारी बहनें ये जानना चाह रही थी कि नवरात्रि पे जो हम जय की खेतरी करते हैं अपने अच्छे भविष्य के लिए, तो नवमी के बाद इस जय की खेतरी को हमें क्या करना होगा। बहुत सारे आप लोगों के कमेंट हैं, अखंड ज्योत के बचे हुए तेल को हमें क्या करना है, उसकी बाती को हमें क्या करना है, जो कलश पर हम नारियल रखते हैं उस नारियल को हमें क्या करना है, जो कलश में हम पानी भरते हैं उस बचे हुए पानी को हमें क्या करना है, कलश पे जो हम चावल रखते हैं उस चावल को हमें क्या करना है, माता पर जो हम श्रृंगार की चीज़ें चढ़ाते हैं उससे हमें क्या करना है। तो इस वीडियो में हम आप सभी के कमेंट के ही जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद है कि इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो इस वीडियो को हम देखते हैं, उससे पहले आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके जय माता दी लिखना ना भूलें। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, नवरात्रि के नौ दिन को बहुत ही पवित्र और शुभ माना गया है, क्योंकि उन दिनों हम माता के नौ स्वरूप की नौ दिन तक पूजा करते हैं और साथ में हम अच्छे भविष्य के लिए हम जय की खेतरी भी करते हैं और विशेष मनोकामना को पूर्ण करने के लिए हम अखंड ज्योत भी जलाते हैं। और अखंड ज्योत हम संकल्प लेके जलाते हैं कि हम नवरात्रि के नौ दिन तक इसे बुझने नहीं देंगे। तो इसे जलाने का कुछ विशेष नियम भी होता है। इसे जलाने के लिए हम सवा हाथ की बत्ती लगाते हैं और इसमें हम रोज़ जो है वो घी भर भर के रखते हैं कि कहीं ये बुझने ना पाए। तो जब नवरात्रि ख़त्म हो जाती है और हमारा संकल्प पूरा हो जाता है और तब भी इसमें अगर घी बचा रह जाता है या इसमें जो बाती है वो ख़त्म नहीं होते हैं, बचे रह जाते हैं, तो फिर हम इसका क्या करें। तो फ्रेंड्स, अखंड ज्योत कोई मामूली ज्योत नहीं होती है, ये साक्षात माता का स्वरूप होता है। तो जब नवरात्रि आपका ख़त्म हो जाता है, जब आपका जो है वो संकल्प पूरा हो जाता है, तब भी इसमें घी बच जाता है, तो आप उस घी से क्या करें, घर में जितने भी सदस्य हैं आप सभी को इसी घी से पूरे शरीर में मालिश करवा दें। इस मालिश से क्या होगा कि उनके शरीर में जो भी रोग है या कष्ट है या कोई भी परेशानी है वो सब दूर हो जाता है, क्योंकि ये साक्षात माँ का आशीर्वाद इसमें मिला होता है। तो इस घी से आप पूरे घर में सभी को मालिश करवा दें। और इसके बचे हुए जो बाती हैं, तो आप जो कलावा माता रानी को अर्पित करते हैं ना, तो उसी कलावा में ये बचा हुआ बाती आप बांध दें और उसी कलावा आपके घर में जितने लोग हैं वो सभी लोग अपने अपने हाथों में बांध ले। तो इस बाती से आपको कलावे में बांध के हाथ में बांधना है। अब कलश में बचा हुआ पानी क्या करें, क्योंकि जब हम इसमें जल भरते हैं तो हम संकल्प लेके भरते हैं कि इसे हम नौ दिन तक सूखने नहीं देंगे, क्योंकि नौ दिन तक इसमें जो पानी हम प्रथम दिन भरते हैं वही पानी इसमें नौ दिन तक रहना चाहिए।
इसे सूखना नहीं चाहिए, सूखना अच्छा माना नहीं जाता, शुभ नहीं होता है इसका पानी सूखना। तो इसीलिए हम ध्यान रखते हैं कि पानी हम इसमें इतना भरें कि नौ दिन तक इसका पानी ना सूखे। तो जब नवमी आपका पूरा हो जाता है, जब आपका पूरा व्रत ख़त्म हो जाता है, तो फिर इसका बचा हुआ पानी हम क्या करें? तो फ्रेंड्स, पूजा के बाद जो जल बच जाता है कलश में, तो आप उस जल से क्या करें कि जो इसमें आप आम के पत्ते डालते हैं ना, आप उसी पत्ते से जो है बचा हुआ जल है वो आप पूरे घर में और आपके घर में जितने भी लोग हैं, आप पूरे घर में उस पत्ते से जो है जल छिड़काव कर दें, क्योंकि ये अमृत जल होता है और इसे छिड़कना हमारे घर के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे हमारे घर की निगेटिव ऊर्जा ख़त्म होती है और हमारे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। अब कलश के ऊपर जो हम चावल रखते हैं उसका हम क्या करेंगे? तो ये चावल जो है वो आप आ, किसी भी पंडित जी को आप दान में दे दीजिएगा। इसके साथ दक्षिणा वगैरह सब कुछ रख के और ये चावल पंडित जी को दान में दे दीजिएगा। अब कलश के ऊपर जो हम नारियल रखते हैं उसका हम क्या करेंगे? तो जो ये नारियल हम कलश के ऊपर रखते हैं, तो जिस दिन हम हवन करेंगे, कन्या खिलाएंगे, उस दिन हम हवन के बाद आ, हमारे घर में जो भी आदमी हैं उनसे हम फुरवा लेंगे और घर में सभी लोग इसे प्रसाद के रूप में खाएंगे और जो लोग व्रत करेंगे वो भी खाएंगे, बाकी जितने लोग हैं घर में वो सभी लोग प्रसाद के रूप में इस नारियल को खाएंगे। अब बहुत सारे बहन पूछ रही थी कि दीदी जो हम ज्वारी की खेतरी लगाते हैं तो उसको हम नवमी के बाद क्या करेंगे? तो ज्वारी की खेतरी हम अपने आने वाले अच्छे भविष्य की कामना करते हुए लगाते हैं और हम सभी लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ ज्वारी की खेतरी बहुत ही हरे भरे उगे, लेकिन जिनके यहाँ हरा भरा नहीं हो पाता है वो काफ़ी उदास हो जाते हैं अपने भविष्य को लेके। तो वो चिंतित ना हो, वो 108 बार माता रानी का नाम का जाप करे, इससे जो आपके आने वाला कष्ट होगा वो सभी दूर हो जाएगा। और जई का आप क्या करेंगे, तो जब आपके यहाँ हवन हो जाएगी, कन्या खा लेंगे, तो फिर आप जई जो है जितने लोग हैं ना घर में वो सभी लोग थोड़ा थोड़ा सा प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे और बाकी का जई जो है वो आप गंगा नदी में जो है वो विसर्जन कर दें। अब माता रानी को जो हम श्रृंगार की सामान चढ़ाते हैं उसका हम क्या करेंगे? तो ये तो माता का साक्षात दिया हुआ आशीर्वाद है आपके लिए और आप इसे खुद पहनेंगे, आप इसे दान देने की सोच भी कैसे सकते हैं। बहुत से लोग बताते हैं कि इसे दान में दे देना चाहिए। क्यों दान में देना? ये तो माता का दिया हुआ आशीर्वाद है आपके लिए। तो आप माता का चढ़ा हुआ श्रृंगार का सामान खुद ही पहनेंगे और दान में जो आप चावल चढ़ाते हैं या आप दक्षिणा चढ़ाते हैं या आप कुछ प्रसाद उसमें रख के, ये सब चीज़ें जो हैं वो आप दान कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों के कमेंट का जवाब आप लोगों को मिल गया होगा और ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा।
तो ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और तब तक के लिए हम आप लोगों से विदा लेते हैं। जय माता दी।